तो हेलो दोस्त, कैसे आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। देखिए, डेड फोन में काफ़ी लोग बाग जो है V bat, V P H, L D और बक चेक करते हैं, ठीक है, बट कंट्रोल की तरफ ध्यान नहीं देते हैं, क्योंकि देखिए dead mobile जो है वो कोई फिक्स नहीं है, वो कहाँ से फॉल्ट आ सकता है। हाँ, ये होता है कि ज़्यादातर वी बैट, वी पी एच या एल डी ओ बक से फॉल्ट आता है, लेकिन कई बार हमारे कंट्रोल से फॉल्ट होता है। कंट्रोल का मतलब ये हो गया कि कोई भी आईसी हो, सब सभी आईसी सीपीयू से क्या होता है, कोऑर्डिनेट होता है, सीपीयू से आपस में आ, बातचीत होती है, तो उसको हम कंट्रोल बोलते हैं, जिसके वजह से सीपीयू क्या कर सके, हर आईसी को वो आ, कब चालू करना है, कब बंद करना है, कब फ्लैश लाइट को ऑन करना है, कब हमें चार्जिंग को इंडिकेट करना है, कब बैटरी परसेंटेज दिखाना है, वो सभी चीजें सीपीयू को पता चल सके। तो देखिए, जैसे आप पावर को ओपन करेंगे, जैसे हम यहाँ पे देखिए लेआउट को हमने यहाँ पे पावर आईसी को ओपन किए, यहाँ पे ये पावर आईसी का पार्ट नंबर कॉपी किए और डायग्राम में आकर के पेस्ट किए हैं। तो यहाँ पे देखिए बी सेक्शन में, यहाँ पे बी देख रहे हैं आप, तो बी सेक्शन में ये कंट्रोल का सेक्शन दिखा रहा है, और ये जो पावर आईसी है ये है पीएम इकसठ पच्चीस। तो पावर आईसी कोई भी हो, सभी में आपको कंट्रोल दिखने को मिलेगा, ठीक है। तो कंट्रोल में कौन कौन सा है जो हमें चेक करना ही चाहिए कि उस लाइन से कहीं फॉल्ट तो नहीं है, ठीक है ना। पहला जो आता है क्रिस्टल, ध्यान दीजिएगा, क्रिस्टल अगर खराब हो जाती है तो लो बूटिंग होता है, यानी अगर आप dead mobile को चेक करेंगे डीसी मशीन पे तो यहाँ पे बहुत कम मिली एम्पियर लेगा, एक दो तीन पाँच छह, किसी किसी फोन में देखा मैंने दस बारह मिली एम्पियर भी लेता है। क्रिस्टल खराब हो जाएगा तो लो बूटिंग रहेगा। उसके अलावा एक होता है हमारा एस वाई एस ओ के, जो पावर गुड के नाम से भी जानते हैं, ठीक है ना। ये सिग्नल कब निकलती है, जब पीएमआई आईसी ओके होती है, तो मतलब पीएमआई आईसी के अंदर जो भी फंक्शन है, जैसे चार्जिंग, लाइट, ग्राफिक, वीपैट, वीपीएच, यानी उसके अंदर जो भी फंक्शन है, अगर वो 90% तक सही रहेगी तब जाकर के, मतलब एक बता रहा हूं मैं कि अगर वो 90% तक सही रहेगी तब जाकर एस वाई एस ओ के या फिर इसके जगह पे पावर गुड के नाम से एक सिग्नल निकलेगी, और वो सिग्नल निकलकर वो जाएगी पीएमआईसी के अंदर, और सीपीयू को भी ये पता चलती है। तो जब पीएमआईसी के अंदर जाएगी तो फिर पीएम को पता चल जाएगा कि पीएमआई आईसी ओके है। फिर उसी तरीके से ये पीएम क्या करेगा, पावर ऑन रीसेट का सिग्नल निकालेगा और सीपीयू को देगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं पावर ऑन रीसेट, ये कंट्रोल में आपको चेक करना ही करना है ये शॉर्टकट भी तरीका है dead mobile को चेक करने के लिए, ठीक है ना। तो यदि अगर आपने एलडीओ बक चेक कर लिए हैं तो आपको यहाँ कंट्रोल के भी ध्यान देना है, क्योंकि यहाँ से किसी भी लाइन में अगर फॉल्ट हो गई तो मोबाइल ऑन नहीं होगा, ठीक है ना। तो मैं आपको पावर ऑन रीसेट के बारे में बता रहा हूं। तो जब पीएमआई आईसी से सिग्नल आ जाती है तो फिर उसके बाद से पावर आईसी क्या करती है, सिग्नल निकालती है पावर ऑन रीसेट के नाम से, और ये जाती है सीपीयू आईसी के अंदर, ठीक है ना। पावर ऑन रीसेट ये सीपीयू के अंदर जाती है। तो इस पे भी अगर हमारे 1.8 वोल्टेज बन जाती है तो इससे भी क्लियर हो जाता है कि हमारे पावर आईसी जो है ये मतलब हद तक सही है। हद तक सही के मतलब ये हुआ कि बक सप्लाई सारा ओके है, एलडीओ सप्लाई सारा ओके है, क्योंकि बक एलडीओ सप्लाई ओके रहेगी तब जाकर के पावर ऑन रीसेट की सप्लाई बनेगी, है ना। अब अब उसके बाद से तीसरा होता है कि जब हमारा पीएमआई आईसी का सिग्नल ओके आ गया, पावर आईसी का सिग्नल ओके हो गया, तो उसके बाद हमारा तीसरा होता है सीपीयू का जो होता है पीएस होल्ड के नाम से, ठीक है ना। तो पीएस होल्ड हमारे सीपीयू से निकलेगी और ये पावर के अंदर जाएगी। तो पीएस होल्ड के लाइन में अगर फॉल्ट हो जाए या वोल्टेज ना बने तो इस कंडीशन में ज्यादातर क्या होता है, जो पीएमआईसी के पास जो कॉइल लगी होती है और जो हम चार्जर बैटरी लगा करके जो वोल्टेज चेक करते हैं, किस पे, कॉइल पे, जैसे इन सभी कॉइल पे वोल्टेज चेक करते हैं तो इन सभी कॉइल पे फ्लक्चुएशन आता है। अगर इस कंडीशन है, यानी अगर आपके फोन में ये फॉल्ट आ रहा है कि सभी वो सभी कॉइल पे फ्लक्चुएशन है, कोई स्टेबल नहीं है, तो पहले आपको क्या करना है, पहले आपको यही चेक करना है कि क्या पीएस होल्ड की सप्लाई बन रही है। अब आपको पीएस होल्ड कैसे चेक करना है, तो आपको सिंपली चार्जर बैटरी लगाना है और पीएस होल्ड के लाइन में जो भी कंपोनेंट लगा है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक कैपेसिटर लगा है बट बता रहा है कि ये कनेक्ट नहीं है क्योंकि एनसी लिखा है, एनसी का मतलब होता है नो कनेक्शन, ठीक है। तो कोई बात नहीं, इसकी पॉइंट पे चेक कर सकते हैं, वरना आप इस रजिस्टर पे चेक कर सकते हैं। ये रजिस्टर बोर्ड में देख लीजिए कहाँ पे है, तो हम इसको बोर्ड में अब देखेंगे कि ये रजिस्टर कहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे रजिस्टर लगा है R zero R R R one seven zero four ये है। तो यहाँ पे आपको 1.8 वोल्टेज चेक करना है कि यहाँ पे 1.8 वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है। अगर ये वोल्टेज बन गया तो नो डाउट आपकी सीपीयू पोर्ट भी बना लेगी। अगर ये वोल्टेज नहीं आ रहा है तो इस कंडीशन में सीपीयू पोर्ट भी नहीं बनाएगी और कॉइल पे जब चेक करेंगे तो ये आपको फ्लक्चुएशन दिखने को मिलेगा, ठीक है ना। तो ये कंट्रोल में ये चेक करना ही होता है। जितना इंपॉर्टेंट हमारा V VAT, VPH, buck, LDO होता है, उस उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारे कंट्रोल का कुछ लाइन, कुछ सिग्नल, कुछ वोल्टेज होते हैं जो हमें चेक करना ही चाहिए। और ये काफी टेक्नीशियन भाई लोग को ये पता नहीं होता है और इसके वजह से भी वो आ, मतलब जल्दी फॉल्ट को फाइंड नहीं कर पाते हैं, वो कंफ्यूजन में रहते हैं। लेकिन जब आपको कंट्रोल के बारे में पता चलेगा इसके डीप, तो आप कहेंगे कि वाकई में काफी कमाल का चीज है ये, काफी यूजफुल है, काफी हमारे टाइम को सेविंग करने के लिए ट्रिक है, जिससे जानने के बाद काफी आसान हो जाती है फॉल्ट को फाइंड करने में, डेड मोबाइल को फॉल्ट को फाइंड करने में। ठीक उसी तरीके से रेजिन एन और फॉल्ट एन, इसमें भी कोई फॉल्ट नहीं आनी चाहिए। फॉल्ट एन में भी जो ये टेस्टिंग पर लगा ना, यहाँ पे यहाँ पे कोई शॉर्टिंग वगैरह नहीं आनी चाहिए। अगर यहाँ शॉर्टिंग वगैरह आ रहा है तो इस कंडीशन में भी हमारा मोबाइल ऑन नहीं होगा। ठीक उसी तरीके से जैसा ये होता है उसी तरीके से हमारा होता है S P M I clock और S P M I data, ठीक है ना। S P M I clock और S P M I data जो ये सीपीयू से कनेक्ट होता है, और ये भी हमारे जब मोबाइल को जैसे पावर बटन को प्रेस करते हैं, ट्रिगर करते हैं, और जो सीक्वेंस होता है पावर ऑन सीक्वेंस का, जैसे हमारे ऑन ऑफ स्विच, जैसे हमारा वी बैट हो गया, वी पी एच हो गया, हमारा बक का एच एल डी ओ की सप्लाई होगी, एल डी ओ की सप्लाई होगी, हमारे एल डी ओ का वन पॉइंट एट की सप्लाई होगी, टू पॉइंट एट की सप्लाई होगी, फिर कंट्रोल का power good, power on reset, P S hold, फिर एक एमएमसी के भी होती है, एमएसएम रीसेट आउट के नाम से होता है। अगर वो हमारे सीपीयू से निकल गई तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारे एमएमसी लगभग ठीक है, लेकिन वो यहाँ नहीं दिखने को मिलेगा, वो आपको सीपीयू में दिखने को मिलेगा, एमएसएम रीसेट आउट के नाम से होता है। उसी तरीके से SPMI clock, SPMI data, crystal, ये सब हमारा डेड बूट सीक्वेंस में आता है, और स्लीप क्लॉक, बीबी क्लॉक, ये सब इसमें आ जाता है। इसमें अगर कोई भी फॉल्ट हो जाता है, BB clock, sleep clock, fault N, PS hold, power on reset, power good, crystal, है ना, ऑन ऑफ स्विच, तो इस कंडीशन में हमारा मोबाइल ऑन नहीं होगा। ये तो हमारा ये नेटवर्क का है, ठीक है ना। तो इस, इस, इस क्लासेस में, इस वीडियो में हमारे मेन मुद्दा ये था कि जैसे हम वी बैट, वी पी एच, बक और एल डी ओ चेक करते हैं, उसी तरीके से हमें कंट्रोल पे भी ध्यान देनी चाहिए कि कंट्रोल को कैसे चेक करना होता है, कंट्रोल में क्या-क्या चेक करना होता है, और कंट्रोल जानने के बाद हम काफ़ी शॉर्टकट तरीके से चेक करने लगते हैं। जैसे अगर हमें जानना है कि पीएमआई आईसी लगभग ओके है या नहीं है, तो सीधे आप चेक कर लीजिए पावर गुड की सप्लाई बन रही है या नहीं बन रही है। अगर ये बन रही है तो इसका मतलब पीएमआई सही है, ठीक है ना, नो डाउट। उसी तरीके से पीएमआईसी सही है या नहीं है, पीएमआईसी को लगभग हमारी बक सप्लाई बन रही, बना रही है कि नहीं बना रही होगी, एलयू सप्लाई बना रही हो कि नहीं बना रही होगी। एक ही बार में अगर आप कंफर्मेशन जानना चाह रहे हैं तो सीधे आप पावर ऑन रीसेट पे वोल्टेज चेक कर लीजिए, ठीक है। अब उसी तरीके से सीपीयू का जानना चाह रहे हैं तो पीएस होल्ड, और उसी तरीके से एमएमसी का जानना चाह रहे हैं तो एमएसएम रीसेट आउट एन के नाम से होता है, ठीक है ना।
और इसके अलावा हमारा S P M I clock, S P M I data, crystal, sleep clock, baby clock, ये सब चेक करना होता है। यहाँ से कोई ग्राउंड वगैरह मिसिंग नहीं होनी चाहिए, नहीं तो इससे भी हमारा मोबाइल ऑन नहीं होगा। ये काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट होता है। एक होता है V D D P X bias के नाम से, है ना, उसके बारे में भी हम बताएंगे कि V D D P X bias कितने हमारे इंपॉर्टेंट होता है, उसको चेक करना, और वो हम नहीं चेक करते हैं तो उसके वजह से हम काफ़ी सारे आईसी चेंज कर देते हैं, फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो पाती है। और उस लाइन से भी अगर फॉल्ट हो जाता है तो हमारी जो बूटिंग रहती है वो ना ही हाई रहती है ना ही लो रहता है, बीच का बूटिंग रहता है, जैसे साठ जाके जीरो जाना, पचास जाके जीरो जाना, चालीस जाके जीरो जाना, और उसमें काफ़ी फॉल्ट आता है, लेकिन टेक्नीशियन भाई लोग उस लाइन में नहीं जा पाते हैं V D D P X bias के लाइन में। तो अगर आपको ये अच्छा लगता है तो कमेंट्स करके जरूर बताएं। इस चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लें और बताएं कमेंट्स करके कि क्या आप V D D P X bias के बारे में जानना चाह रहे हैं या नहीं जानना चाह रहे हैं, क्योंकि उस लाइन से काफ़ी फॉल्ट आता है और हम उसमें चेक नहीं कर पाते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक थैंक यू वेरी मच।